Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा छः व सात के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी Pravah two bridge remediation workbook subject English की, जिसमें हमने Worksheet 15 तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिए हैं। अब हम आगे देखेंगे Worksheet 16 से। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने कोई भी वीडियो पार्ट मिस कर दिया है वर्कशीट से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस, तो आपको क्या करना है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के चेकआउट कर लेना है, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी होती है, वहाँ से जाकर के चेकआउट कर सकते हैं उन सभी वीडियोस को। इसके अलावा आपको क्या करना है, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। जब भी आपको, जब भी आपकी कक्षा से रिलेटेड हम जब वीडियो अपलोड करें और भी इम्पोर्टेंट जो वीडियोस रहते हैं आपकी, अगर हम अपलोड करते हैं तो तुरंत से नोटिफिकेशन मिल सके आपको और आप तुरंत से उन्हें चेकआउट कर सकें, ताकि आप अपने मार्क्स जो है अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे ग्रहण कर सकें। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे Worksheet 16 से कंटिन्यू। बहुत सारी वर्कशीट हम इसी पार्ट में देखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक इसी तरह देखिएगा, मेरे साथ जुड़े रहिएगा। तो यहाँ पर Worksheet 16 में देखेंगे, क्वेश्चन फर्स्ट है, tick this sentence with correct use of article a an the. आपको ए एन दी का यूज़ करना है, जो कि सिंपल है, बहुत बार हमने देखा है। जो ए का यूज़ करते हैं हम कॉन्सोनेंट के साथ में करते हैं, जो वोवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, इनसे पहले हम यूज़ करते हैं एन का। कुछ एक्सेप्शंस होते हैं जो कि अगर आएगा तो मैं आपको बता दूंगी। और दी का यूज़ करते हैं जब भी कोई संपूर्ण जाति की बात हो रही है या फिर कोई हिस्टोरिकल पैलेस या फिर कोई भी जो महत्वपूर्ण जगह की बात हो रही है, तब दी का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर फर्स्ट पिक्चर है, देखिए कल्पना चावला की है, जो कि एक एस्ट्रोनॉट थी। तो यहाँ पर लिखे, लिखा हुआ है तीन सेंटेंस में, Kalpana Chawla was an astronaut, Kalpana Chawla was a astronaut, Kalpana Chawla was the astronaut. तो यहाँ पर एस्ट्रोनॉट में ए दिख रहा है आपको, तो ए क्या है, वोवल है, इससे पहले आपको एन का यूज़ करना है। तो Kalpana Chawla was an astronaut वाला सेंटेंस सही हो जाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट पर टिक कर देंगे। ठीक है, कल्पना चावला एक एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष यात्री थी। सेकंड है, Amar is a yoga teacher, Amar is an yoga teacher, Amar is the yoga teacher. तो यहाँ पर अमर के लिए बात हो रही है, योगा टीचर है जो कि, तो देखिए योगा वाई से स्टार्ट है जो कि कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पर ए का ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा correct sentence, Amar is a yoga teacher, Amar एक योगा टीचर है। नेक्स्ट है पिक्चर एक एलिफेंट की, जो कि बिग एनिमल होता है, बड़ा एनिमल होता है, बड़ा जानवर होता है। तो यहाँ पर देखिए इससे रिलेटेड तीन सेंटेंस दे रखे हैं, जो कि कौन सा हो जाएगा करेक्ट यहाँ पर, A N, a elephant, an elephant या दी एलिफेंट। तो यहाँ पर हो जाएगा an elephant is a big animal. तो यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, एक एनिमल बड़ा जानवर होता है, तो यहाँ पर एक एनिमल एलिफेंट की बात नहीं हो रही है, संपूर्ण एलिफेंट ही बड़े जानवर, एक जो एलिफेंट होता है वो ही बड़ा होता है। तो यहाँ पर आप करेक्ट कर लीजिएगा थर्ड सेंटेंस को, the elephant is a big animal. ठीक है, नेक्स्ट पिकॉक, ठीक है, पिकॉक की पिक्चर है। Peacock is a national bird and peacock is a national bird या the peacock is your national bird. तो यहाँ पर संपूर्ण जो पिकॉक है वो हमारे नेशनल बर्ड कहलाएंगे। जो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है वो है मोर। तो अब एक मोर की बात नहीं हो रही है, संपूर्ण जाति मोर की बात हो रही है। तो यहाँ पर हो जाएगा the peacock is our national bird. Next है अगेन चित्र है, एक पिक्चर है जो कि एक गर्ल है जो कि छाता लिए खड़ी है। तो यहाँ पर लिखा है Payal has a umbrella, Payal has an umbrella, Payal has the umbrella. तो यहाँ पर पायल के पास एक अम्ब्रेला है, तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा sentence Payal has an umbrella. Umbrella U से स्टार्ट है, तो यहाँ पर जो वोवल है तो यहाँ पर हो जाएगा एन। ठीक है, वोवल का साउंड भी आना चाहिए, वोवल से ही रिलेट, तभी एन का यूज़ होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा correct sentence Payal has an umbrella. तो ये होता है आपका Worksheet 16 का सॉल्यूशन डन। अब देखेंगे Worksheet 17। यहाँ पर क्वेश्चन है complete the sentence with the help of picture and word given in the box. आपको वर्ड्स से क्या करने हैं, सेंटेंस कंप्लीट करने हैं। Colours, doll, car, ice cream, toy, butterfly. तो आपको इन्हीं में से यूज़ करते हुए इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है। देखिए फर्स्ट है एक boy, I am a boy, I like a car. मुझे पसंद है एक कार, मैं एक लड़का हूँ। I am a girl, I like a doll. मैं एक गर्ल हूँ, मुझे डॉल पसंद है। नेक्स्ट पिक्चर क्या थी, गर्ल की है। नेक्स्ट अगेन गर्ल की है, I am a girl, I like butterfly. मुझे तितली पसंद है। I am a boy, I like toy. Next again boy है, I am a boy, I like an ice cream. मुझे आइसक्रीम पसंद है। नेक्स्ट गर्ल है, I am a girl, I like colours. मुझे कलर पसंद है, रंग पसंद है। तो इस तरह से आपको सिंपल सेंटेंस बना देने थे। तो ये होता है आपका Worksheet 17 डन। अब देखेंगे Worksheet 18, जिसमें क्वेश्चन है fill in the blanks by choosing the correct verb. आपको करेक्ट वर्ब का यूज करते हुए इन सेंटेंस को पूर्ण करना है। Cow blank give gives us milk. तो यहाँ पर हो जाएगा gives, cow gives us milk. Singular है तो ई एस का यूज होगा। नेक्स्ट है my mother blank food in the kitchen. Singular है तो एस का प्रयोग हो जाएगा यहाँ पर कुक के साथ में, कुक्स हो जाएगा। My mother cooks food in the kitchen. Next है the tiger blank in the forest. तो यहाँ पर हो जाएगा lives. The tiger lives in the forest. We blank to school every day. Goes या गो, तो यहाँ पर वी के साथ में यूज करेंगे गो का। We go to school every day, हम प्रत्येक दिन स्कूल जाते हैं। They blank in the evening, तो दे के साथ में भी यूज का बहुवचन है, प्लूरल है, तो यहाँ पर यूज करेंगे play. They play in the evening.
नेक्स्ट है I blank like likes mangoes very much. यहाँ पर हो जाएगा आई के साथ में याद रखना है आपको प्लूरल फॉर्म का यूज़ नहीं करना है, सिंगुलर का ही यूज़ करना है। आ, जो जो सिंगुलर वर्ब है उसका ही यूज़ करना है। अदरवाइज़ हम सिंगुलर पर्सन, सिंगुलर जो आपका नाउन रहता है, सब्जेक्ट रहता है, उसके साथ में हमेशा एस या ई एस वाली वर्ब का यूज़ करते हैं। पर जो आई है इसके साथ में हम सिंपली सिंगुलर वर्ब का ही यूज़ करेंगे। I like mangoes very much, I likes नहीं रहेगा। नेक्स्ट है he blank has have a bicycle. अब ही है तो यहाँ पर हैज़ आ जाएगा सिंगुलर के साथ में। ही हैज़ अ बाइसिकल, उसके पास एक बाइसिकल है, साइकिल है। नेक्स्ट है I blank has have a watch, तो आई के साथ में यूज़ करेंगे हैव का, चाहे वो सिंगुलर है पर आई के साथ में आपको ध्यान रखना है हमेशा हैव का यूज़ होगा अगर हैज़ हैव में से देखना है तो। तो यहाँ पर लिख देंगे आई हैव अ वॉच, मेरे पास एक वॉच है। नेक्स्ट है they blank has have many books, they के साथ में यूज़ कर देंगे हैव का, they have many books. Next है Aman and Raman blank beautiful flowers, अब दो हैं तो यहाँ पर यूज़ करेंगे हैव का। Aman and Raman have beautiful flowers, Aman और रमन के पास में ब्यूटीफुल यानी सुंदर से फूल हैं। तो ये इस तरह से डन होता है वर्कशीट 18 का सॉल्यूशन। आप देखेंगे वर्कशीट 19 जिसमें क्वेश्चन है fill in the blanks using is am are. Is am are का यूज़ करना है जो कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस या सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज़ होता है। देखिए यहाँ पर आपको प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की कुछ एग्जांपल दे रखे हैं जिसमें आप इज एम आर का यूज़ करेंगे। फर्स्ट सेंटेंस है Arun blank doing his homework, Arun अपना होमवर्क कर रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा अरुण के साथ में इसका use, Arun is doing his homework. Next है आई, तो आई के साथ में आपको हमेशा याद रखना है एम का ही यूज़ करना है। तो यहाँ पर लिख देंगे I blank sharpening the pencil, मैं शार्प कर रहा हूँ पेंसिल को, तो यहाँ आई के साथ में हो जाएगा am, I am sharpening the pencil. Next third है his mother blank putting garbage into the dustbin, उसकी मदर जो है वो जो गार्बेज है, जो थैली गार्बेज की होती है गार्बेज रखने के लिए, तो जो गार्बेज है, जो कचरा है वो कहाँ पर रख रहे हैं, डस्टबिन में। तो यहाँ पर मदर के लिए यूज हो जाएगा इसका, her mother, his mother is putting garbage into the dustbin. Next है we blank playing the ground, तो आपको ये भी ध्यान रखना है जो गार्बेज होता है हमेशा डस्टबिन में थैली जो गार्बेज बिन रहता है उसको लगा करके ही आपको हमेशा यूज़ करना चाहिए गार्बेज को, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे we blank playing in the ground, ground, तो हम खेल रहे हैं ग्राउंड में। अब यहाँ पर वी के साथ में यूज़ करेंगे आर का, we are playing the ground. Fifth है आई, तो अगेन एम का यूज़ करेंगे, I am going to buy some books from the market.
नेक्स्ट है she blank reading a newspaper. She के साथ में यूज़ करेंगे इसका, she is reading a newspaper. Next है hunter blank coming to shoot animals. Hunter जो शिकारी है वो आ रहा है शूट करने, एनिमल्स का शिकार करने, तो हंटर के लिए यूज़ करेंगे इसका, a hunter is coming to shoot animals. Ninth है I blank a girl I want to become a lawyer. तो यहाँ पर आई के साथ में यूज़ हो जाएगा एम का, I am a girl and I want to become a lawyer. मैं एक लड़की हूँ और मैं बनना चाहती हूँ एक वकील। तो इस तरह से डन होता है वर्कशीट 19 का सॉल्यूशन। अब हम देखेंगे worksheet 20, fill in the blanks with can और कैन नॉट। आपको कैन और कैन नॉट का यूज़ करना है। कैन का अर्थ होता है सकना और कैन नॉट का होता है नहीं सकते या कर नहीं कर सकते। तो यहाँ पर फर्स्ट है a cat blank climb the tree but a dog blank. तो कैट जो है वो क्लाइंब कर सकती है, ट्री पर चढ़ सकती है, तो यहाँ पर यूज़ करेंगे a cat can climb the tree but a dog, जो कुत्ता है वो नहीं चढ़ सकता है, तो यहाँ पर लिखेंगे the dog, a dog can not. A parrot blank eat chilli but a pigeon blank eat it. जो पैरट है तो तोता है जो, तो वो क्या करता है मिर्ची, बट जो पीजन है जो कबूतर है वो नहीं खा सकता है, तो यहाँ पर लिखेंगे can not. Sanjay blank run fast but his father blank run fast. Sanjay जो है वो भाग सकता है fast, Sanjay can run fast but his father, अब उसके फादर है वो उसके बराबर में तो नहीं भाग सकते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे can not run fast. Next है in summer we blank eat ice cream but in winter we can not eat ice cream. अब समर में हम खा सकते हैं आइसक्रीम तो ईट का यूज़ कर, कैन का यूज़ करेंगे, बट विंटर यानी सर्दियों में हम नहीं खा सकते आइसक्रीम, तो यहाँ पर लिख देंगे कैन नॉट। नेक्स्ट है a crow blank fly but a cow blank fly. अब क्रो उड़ सकता है तो यहाँ पर यूज करेंगे कैन का, a crow can fly but a cow, जो गाय है वो नहीं उड़ सकती है, तो यहाँ पर यूज करेंगे कैन नॉट का, a cow can not fly. Next है we blank wear sweater in summer but we blank wear in winter. तो हम समर में नहीं पहन सकते हैं स्वेटर, तो यहाँ पर लिख देंगे can not wear sweater in summer but we can wear in winter, but हम सर्दियों में पहन सकते हैं स्वेटर को। नेक्स्ट है an elephant blank swim but a fish blank swim. तो जो एलिफेंट है वो स्विम यानी नहीं तैर सकता है, तो यहाँ पर लिख देंगे कैन नॉट, और फिश जो है वो तैर सकती है, तो यहाँ पर लिख देंगे कैन स्विम। तो इस तरह से डन होता है वर्कशीट 20 का सॉल्यूशन। इस तरह से हमने देखा इस पार्ट में वर्कशीट 20, 19, 18, 17 और 16 का सॉल्यूशन। उम्मीद है सभी वर्कशीट्स के सॉल्यूशन आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी तरह हम आगे की वर्कशीट्स के पार्ट भी देखते रहेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।